बिना चीनी, बिना गुड़, बिना चाशनी, सिर्फ़ एक लीटर दूध से लाजवाब मिठाई की रेसिपी आज हम बनाएँगे। इसके लिए एक लीटर दूध मैंने पहले से ही गैस पे रखा हुआ है, जो कि उबल के आधा हो चुका है, आधा से भी कम क्वांटिटी इसकी हो चुकी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसकी जो मलाई है वो सब मैंने इस तरीके से कढ़ाई में साइड से लेके इसको मिक्स करते हुए मैंने दूध को उबाल लिया है। तो अभी हमें क्या करना है, कंटिन्यू चलाते रहना है। तो मैंने इसे एक घंटा पहले धीमे आंच में गैस में रख दिया था, तो ये अपने आप ही पकता रहा। अब मैंने यहाँ पे एक कप मिल्क पाउडर का यूज़ किया है, क्योंकि मैं इसमें चीनी, गुड़ या फिर चाशनी बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रही हूँ, इसीलिए मिल्क पाउडर को यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मिल्क पाउडर में ऑलरेडी मीठा रहता है। तो हम जब दूध को उबालते हैं ना, तो उसमें भी मिठास काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पर हमें चीनी या गुड़ ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। और फिर भी देखिएगा हमारा जो मिठाई है बहुत ही अच्छा मीठा बनकर तैयार होगा। तो इसी तरीके से मिल्क पाउडर ऐड करके हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। इसमें थोड़ा सा लम्स बनेगा, लेकिन कोई बात नहीं, ये अपने आप ही ठीक हो जाएगा। तो हम इसी तरीके से चलाएंगे और साइड से भी जो मलाई जम रही है इनको लेते रहेंगे। तो देखिए अभी काफ़ी ड्राई हो चुका है, कढ़ाई छोड़ने लगा है। तो इसी तरीके से हमें चलाते रहना है। जब हम कोई Mawa जब कढ़ाई से अलग होने लगता है, देख सकते हैं आप, इस टाइम हम गैस को बंद कर देंगे और गैस में रख के ही हम कढ़ाई में इसी तरीके से चलाते रहेंगे। तो इसको हमें थोड़ी देर चलाते रहना है। तो हमें ऐसा महसूस होगा थोड़ा टाइट हो गया है, तब हम एक प्लेट में घी लगाएंगे और इसमें ये Mawa जो है इनको डाल देंगे। तो इस तरीके से मैंने सारे Mawa को डाल दिया है। तो हम यहाँ पर थोड़ा रेस्ट के लिए रखेंगे। फ़ैन के नीचे रखने से हम पाँच सात मिनट रख सकते हैं या फिर फ्रिज में भी हम इसे दस मिनट के लिए रख सकते हैं। तो देखिए मैं इसे ठंडा कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था फ्रेंड्स, थोड़ा ज़्यादा ही टाइम रख दिया था, इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइट हो गया है। कोई नहीं, हम इसको अच्छा से मिलाएंगे, इससे क्या हो जाएगा, हमारा Mawa बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। तो देखिए मैंने इसका दो बॉल बना लिया है, एक मैंने साइड में रख दिया और दूसरा में मैंने ऐड किया है food colour. Food colour add करना ऑप्शनल है, पर कलरफुल रहेगा, खाने में अच्छा लगेगा, देखने में अच्छा लगेगा, इसीलिए मैंने थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया है। आप अपने हिसाब से कोई भी कलर यहाँ पर ले सकते हैं। तो अब हम एक प्लास्टिक शीट में इसको बेलेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक शीट ले लिया है, इसमें थोड़ा सा घी लगाएंगे।
और हम पहले ऑरेंज वाला बेलेंगे, आप चाहे तो वाइट वाला भी बेल सकते हैं। तो मैं पहले ऑरेंज वाला को बेल लूँगी। तो ये क्योंकि मैंने फ्रिज में थोड़ी देर ज़्यादा रखा था तो थोड़ा सा क्रैक हो रही साइड में, बट कोई नहीं, हम इसको थोड़ा सा चिकना कर लेंगे साइड से हाथों में दबा के। अब हम सफ़ेद वाला को भी इसी के ऊपर रख देंगे और इसे भी इसी तरीके से बेलेंगे। तो ये भी थोड़ा सा क्रैक हो रही है, तो आप लोग है ना बहुत देर तक फ्रिज में नहीं रखिएगा, सिर्फ चार से पाँच मिनट तक रख के इसको फिर से आप इस तरीके से रोल कर लीजिएगा। तो मेरा टाइम थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था इसलिए क्रैक हो रही है। तो चलिए अब हम इसको इस तरीके से प्लास्टिक शीट के साथ में ही रोल करेंगे इस तरीके से। और रोल करने के बाद ये अपना, अपने आप ही एक शेप ले लेगा मिठाई का। तो देखिए मैंने इस तरीके से रोल कर लिया है और साइड से थोड़ा हाथों से हम चिकना कर लेंगे और इस तरीके से थोड़ा प्रेस करेंगे। बस हमारा जो मिठाई है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे हम कट करेंगे अपने हिसाब से, आप साइज़ का कर कट कर सकते हैं, हाफ इंच एक इंच कोई भी साइज़ का कट कर सकते हैं। और ये जो मिठाई है ना, आपको पता चल ही रहा है कि Mawa से जो मिठाई बनता है वो खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होती है। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब बना है। फ्रेंड्स, ये रेसिपी आशा करती हूँ आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा। अगर ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।